Godzilla X Kong the new empire दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर ताबड़तोड़ पैसा छाप रही है दोस्तों, और टाइटंस की इस एक्सट्रीम लेवल वॉर ने उसके फैंस को मंत्रमुग्ध कर दिया है। Godzila x Kong अपने गॉडजिला वर्सेस Kong के बाद की कहानी के बाद शुरू होती है, जैसा हम सभी को पता है। मगर थिएटर से निकलने के बाद हम सभी के मन में कुछ सवाल बार बार आ रहे होते हैं, जिसके बारे में चलिए थोड़ी डिटेल्स में आज बात कर लेते हैं। दोस्तों, अगर आपने Godzilla X Kong the new empire film को देख लिया है तो ये वीडियो आप ही के लिए है। अगर आपने अभी तक Godzilla X Kong the new empire film को नहीं देखा है तो इस वीडियो को यही रोक लीजिएगा, क्योंकि इस वीडियो में आपको बहुत ज्यादा स्पॉइलर देखने को मिलने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं। Godzila x Kong के एंड में इलीन, बर्नी, जिया और ट्रैपर को ईवी के साथ हॉलो अर्थ में देखा जाता है। ईवी का मानना है कि जिया ही वह है जो मोथरा को जगा सकती है, एक kaiju यानी मोथरा जो गॉडजिला की एलाई यानी सहयोगी है, और जिया इसे पूरा करने में सफल भी होती है। Kong को पता है कि इस वॉर को अकेला वो जीत नहीं सकता, इसलिए Kong Godzila के साथ टीम अप करना चाहता है, जो कि Godzila के साथ लास्ट वॉर में उसे Godzila का साथ दिया था। Kong एक नए पोर्टल से इजिप्ट में पहुंचता है, जहां उसे पता है कि अर्थ के सरफेस पे आते ही Godzila से उसका सामना जरूर होगा, और वो Godzila को हॉलो अर्थ पे ले जाकर वहीं पर वो स्कार किंग को खत्म कर देना चाहता है। Godzila और Kong की कुछ देर भिड़ंत के बाद फाइनली मोथरा को देखकर Godzila हॉलो अर्थ में Kong के साथ जाकर स्कार किंग और शिमो को फेस करता है। पोर्टल में जाने से पहले थोड़ी देर के लिए ग्रेविटी रुकने से स्कार किंग शिमो अर्थ के सरफेस पे पहुंच जाते हैं, और वहीं टाइटंस की इस महावॉर का असली फेस ऑफ हमें देखने को मिलता है। स्कार किंग के पास एक क्रिस्टल है जिससे वो शिमो को कंट्रोल करता है, जिसका अर्थ है कि वो उसकी तरफ से लड़ने के लिए मजबूर हो। लेकिन Godzila Kong और बेबी Kong अपनी टीम अप के साथ रहकर उस क्रिस्टल को डिस्ट्रॉय कर देते हैं, जिससे शिमो आजाद हो जाता है और वो अपनी फ्रीज पावर से स्कार किंग को खत्म कर देता है। Kong और बेबी Kong शिमो के साथ हॉलो अर्थ में चले जाते हैं। जिया अपनी एडॉप्टिव मदर के साथ रहना चाहती है और Godzila रोम में कोलोसियस में नैप लेने के लिए फिर से वापस चला जाता है। यह था पूरा सिनॉप्सिस Godzila x Kong के फिनाले का। अब कुछ सवाल जान लेते हैं जो आपके और मेरे मन में भी हैं। जिया और Godzila और मोथरा का कनेक्शन। ईवी लोगों की हाइड सोसाइटी हॉलो अर्थ के अंदर छुपी हुई होती है, तो जिया को जब ये पता चलता है कि वो वास्तव में एक प्राचीन भविष्यवाणी से जुड़ी हुई है जिससे वो मोथरा को बुलाने वाली है जब ये प्राचीन युद्ध होगा। जिया फिर मोथरा से जुड़ने के लिए एक और क्षेत्र की ओर जाती है और Godzila और Kong की उनकी लड़ाई में मदद करने के लिए वो मोथरा को उसकी प्राचीन नींद से जगाती है। कौन है मोथरा? मोथरा एक kaiju है जो हॉलो अर्थ में सो रही होती है और वो Godzila की एलाई यानी सहयोगी है। मोथरा पहले Godzilla king of the monsters में दिखाई दी थी और Godzila को किंग गिडोरा से बचाने के लिए मोथरा मारी जाती है। सिर्फ जिया ही उसे जगाने में सक्षम है और मोथरा ही Kong की लड़ाई में Godzila को मना सकती है। मॉन्स्टरवर्स में मोथरा को क्वीन ऑफ the monsters का टैग मिला है, जो Godzila के साथ मिलकर टाइटंस और ह्यूमन को नेचर के साथ बैलेंस रखने में मदद करती है। स्कार किंग भी एक kaiju है जो काफी हद तक औरंग उटान जैसा दिखता है। स्कार किंग अर्थ सरफेस पे जाना चाहता है, जहां वो अर्थ पे राज करना चाहता है। मॉन्स्टरवर्स के मिथ में Godzila पहले भी स्कार किंग से लड़ चुका होता है। थ्रू आउट पूरे मूवी में बेबी Kong हमें दिखाई दिया गया है, जो शुरू से इस Kong को डिस्टर्ब करता रहता है, मगर अंत में वो Kong के साथ हो जाता है और उसके साथ वो हॉलो अर्थ में भी चला जाता है। दंतकथाओं में यह कहा गया है कि शिमो की वजह से फर्स्ट आइस एज की शुरुआत हुई थी और उसे कई सालों तक स्कार किंग ने उसे अपने कंट्रोल में रखा, जिसकी वजह से स्कार किंग हॉलो अर्थ के कुछ हिस्सों पर राज करता है। मेकर्स ने शिमो ड्रैगन को उस तरह से पोर्ट्रेट किया है कि शिमो ड्रैगन अभी भी नेचर और ह्यूमंस के खिलाफ नहीं है।
मूवी के एक सीन में हम मॉन्स्टर बॉर्न ब्रिज देखते हैं जहां से kong और बेबी kong गुजरते हैं। इस ब्रिज का साइज देखकर सच में मैंने सोचा अगर kong इसके सामने कीड़े जैसा दिख रहा है तो अगर ये स्कल का मॉन्स्टर इस मॉन्स्टरवर्स की लाइव एक्शन मूवी में आएगा तो क्या होगा और कैसे फेस करेंगे बाकी मॉन्स्टर्स। अब सवाल ये आता है ये बाप ऑफ ऑल टाइटन मॉन्स्टर्स कौन हो सकता है। नॉर्थ माइथोलॉजी में एक महादानव का जिक्र है जिसे मिडगार्ड का सर्वेंट भी कहा जाता है, जिसे योरमोनगांदर कहते हैं। गॉड ऑफ वॉर जैसे गेम में भी हम इस kaiju को देख चुके हैं। ये स्कल काफी हद तक उससे मैच करता है, हालांकि साइज में थोड़ा बहुत फर्क है, बट हम इसे सारे मॉन्स्टर्स का गॉड कह सकते हैं। आगे शायद इस महादानव से जुड़ी कहानी हमें देखने को मिले आने वाली मॉन्स्टर्स वर्स की मूवीज में। आपको क्या लगता है इस वॉर के बाद गॉडजिला और kong दोस्त हो गए? जी नहीं, मुझे तो बिल्कुल ऐसा नहीं लगता। अभी भी वही तकरार है इन दोनों में, तू अपने घर मैं अपने, ना तू झुकने वाला है ना मैं, इसलिए हम अपने अपने वर्ल्ड में ही अच्छे हैं। वैसे kong को अपना नया घर मिल चुका है और गॉडजिला एक लंबी नींद में जा चुका है, सो कहानी का यही दी एंड हो जाता है। तो दोस्तों आपको कैसी लगी मॉन्स्टरवर्स की ये फिल्म गॉडजिला एक्स kong, उसके बारे में आपकी क्या राय है प्लीज कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दें जिससे आपको मेरे लेटेस्ट वीडियो की हर एक जानकारी आप तक पहुंचे। नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरा Instagram और Facebook का लिंक है दोस्तों, प्लीज उसे फॉलो कर लीजिएगा। मिलूंगा जल्द आपको अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ द AK Show में। धन्यवाद।